भारत के सबसे रोमान्चक गेमिंग प्लाटफॉर्म विंजो पर हैं सतर से भी ज्यादा गेम्स तो खेलो अपने मन पसंद गेम्स और रोज जीतो करोडो के नाम डाउनलोड नाउ प्रॉम विंजोगेम्स डाट कॉम केम में वितिय जोकिम शामले और इसकी आदत लग सकती है जिम्मदारी और अपनी जोकिम पर खेले बांगलादेश को आजाद कराने में भारत की एहम पूलिया रही है और अब बांगलादेश अपनी आजादी के पचास साल पूरे कर रहा है इस खास मौके पर भारतिय सीना बांगलादेश में मिलिटरी ट्रिल में हिस्सा लेने जा रहा है। ये मिलिटरी ट्रिल चार से बारह अप्रैल के बीच होने वाला है। इसमें भारत के साथ शुलंका, बांगलादेश और भुटान की सेनाएं हिस्सा लेगी। कमिशन अधिका पूर्पूर के मिलेटरी सुपरवाइजर भी शामिल होंगे। बतादे कि भारत और बांगलादेश के संबंध काफी मजबूत हैं और इसी मजबूती को और आगे बढ़ाने के लिए बांगलादेश 1971 की युद्ध के 50 साल पूरे होने पर कई प्रोग्रामों का आयोजन कर रहा है। भारते सेना और बांगलादेश की मुक्ति वाहिनी के सामने करीब 93,000 ताकिस्तानी सैनिकों ने 16 दिसंबर 1970 को आत्म समर्पन कर दिया था। इसके बाद बांगलादेश के जन्म का रास्ता साफ हुआ था। इससे पहले प्यमोदी ने 26 और 27 मार्च को बांगलादेश का दौरा किया था। बांगलादेश की अपनी स्यात्रा में प्रधानमंतरी मोदी ने बांगलादेश और भारत के बीच पांच महत्पूर समझोतों पर हस्ताक्षर किया था। ये समझोते दोनों बांगलादेश के बीच हुए दुपक्षव बातचीत में दोनों देशों के बीच हल्दिबाडी, चील घाटी, रेल रूट पर नई मिताली एक्स्प्रेस ट्रेन चलाने का एलान किया। ये ट्रेन धाका और नियू जलपाई गुडी के बीच चलेगी। इसके साथ ही बां बांगलादेश के बीच हुई दुपक्षव बातचीत के बाद बांगलादेश में बन रहे रूप पूर परमाणू पावर प्लांट के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्मेंट में भारत की अधिक भागिदारी हो इसके लिए भी आगे जोर दिया गया। जब प्रधानमंत बांगलादेश की आजादी की पचासवी सालगीरा पर जारी हुआ एक चांदी का सिक्का भी पिये मोदी को भेट के तोर पर दिया था। भारत और बांगलादेश आपसे रिष्टों को और अधिक बहतर बनाने के लिए लगतार प्रयास रत हैं। दोनों इस दिशा में ते कर दादेश की आपसे बांगलादेश